Hi everyone, this is AV और आज ही हमारे Android app development की थर्ड वीडियो होने वाली है। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि हम फ्रंट एंड को कैसे डिज़ाइन करते हैं, बैक एंड को कैसे डिज़ाइन करते हैं, फ्रंट एंड के अंदर हम किन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस को यूज़ करते हैं और बैक एंड के अंदर हम कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यूज़ करते हैं। तो फ्रंट एंड को लेकर के और बैक एंड को लेकर के आपके जितने भी डाउट्स हैं वो सारे आज इस वीडियो के अंदर क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को प्लीज़ अभी लाइक कर देना और चैनल को प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कर लेना। तो फ्रंट एंड क्या होता है, फ्रंट एंड के अंदर किन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यूज़ किया जाता है, बैक एंड क्या होता है और बैक एंड के अंदर कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यूज़ किया जाता है, इन सभी चीज़ों को समझने के पहले हम बात करते हैं लैंग्वेज के बारे में कि जो लैंग्वेज होती है, जैसे हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोलते हैं, तो ये जो लैंग्वेज वर्ड है इसका मतलब क्या होता है। तो बिल्कुल सिंपल तरीके से हम बात करते हैं। तो लैंग्वेज का मतलब होता है वे ऑफ कम्युनिकेशन, कोई भी एक ऐसा तरीका जिसकी हेल्प से आप किसी दूसरे पर्सन से या किसी दूसरी चीज़ से कम्युनिकेशन कर पा रहे हो। अगर मैं कहता हूँ कि इस वीडियो में मैं आपसे कम्युनिकेशन कर पा रहा हूँ, तो मैं आपसे यहाँ पर कैसे कम्युनिकेट कर पा रहा हूँ? मैं आपसे हिंदी की हेल्प से कम्युनिकेट कर रहा हूँ, ठीक है। मैं आपको हिंदी में आपसे बात कर रहा हूँ। तो हिंदी क्या है? हिंदी एक ज़रिया है, हिंदी एक सोर्स है जिसकी हेल्प से मैं आपसे बात कर पा रहा हूँ। तो हिंदी लैंग्वेज जो है वो वे ऑफ कम्युनिकेशन है। वैसे ही अगर एक एग्जांपल लेते हैं कि एक पर्सन है जिसको मराठी आती है, ठीक है। अब उस पर्सन से अगर आपको बात करना है तो आपको भी मराठी आना चाहिए, तभी आप बात कर पाओगे। अगर आपको मराठी नहीं आएगी तो आप बात नहीं कर पाओगे। तो वैसा ही हमारे कंप्यूटर के साथ भी होता है। हमारे कंप्यूटर को समझ में आती है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। अगर हमको हमारे कंप्यूटर से किसी भी काम को करवाना है तो हमको क्या करना होगा, हमारे कंप्यूटर को प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की हेल्प से सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को पास करना होगा, तब वो हमारे अकॉर्डिंग काम करता है। अगर हमको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं आएगी तो हम कंप्यूटर से अपने काम को करवा नहीं पाएंगे, हम हमारे कंप्यूटर से बात नहीं कर पाएंगे और हम हमारे Android ऐप को भी नहीं बना पाएंगे। तो हमको हमारे Android ऐप को डेवलप करना है और हमारे कंप्यूटर से हमको बात करना है, तो उसके लिए हमको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आना ज़रूरी है। जैसे आपको हम मेरे से बात करना है तो आप मेरे से किस लैंग्वेज में बात कर सकते हो? आप मेरे से हिंदी में बात कर सकते हो, इंग्लिश में बात कर सकते हो। अगर अब आप यहाँ पर फ्रेंच में बात करोगे तो मेरे को समझ में नहीं आएगी और मैं आपसे हिंदी में कुछ रिप्लाई करूंगा तो आपको भी समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम एक दूसरे से कम्युनिकेशन नहीं कर पाएंगे। जो भी एक सोर्स होता है ना जिसकी हेल्प से आप कम्युनिकेट कर पाते हो, एक दूसरे से हम बात कर पा रहे हैं, उस पर्टिकुलर चीज़ को लैंग्वेज कहा जाता है। जैसे इस वीडियो के अंदर हिंदी जो है वो एक लैंग्वेज कहलाएगी। क्यों? क्योंकि हिंदी की हेल्प से हम आपसे बात कर पा रहे हैं। तो लैंग्वेज का मतलब क्या होता है ये चीज़ आपको क्लियर हो गई, ज़्यादा टफ नहीं है, बिल्कुल ईजी है, ठीक है। तो लैंग्वेज क्या होता है ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। अब बात करते हैं हम दो टाइप के ऐप्स के बारे में।
जो ऐप्स होते हैं, जब आप ऐप को बनाते हो Android स्टूडियो के अंदर या फिर ऐप को जब आप डेवलप करते हो, तब आप वहाँ पर दो टाइप के ऐप्स को डेवलप कर सकते हो। पहला होता है एक स्टैटिक ऐप और दूसरा होता है डायनामिक ऐप। तो स्टैटिक ऐप और डायनामिक ऐप को समझने से पहले हम स्टैटिक का मतलब क्या होता है इसको समझते हैं और डायनामिक का मतलब क्या होता है इसको समझते हैं। स्टैटिक का मतलब होता है कांस्टेंट, कोई भी एक चीज़ जो किसी भी कंडीशन में चेंज नहीं हो रही है, वो जो एक मटेरियल है वो हर कंडीशन में एक जैसा है, आज भी वो जैसा है वैसा ही वो दो साल के बाद भी रहेगा, दस दिन के बाद भी रहेगा, एक हफ्ते के बाद भी रहेगा, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे या फिर उसके फंक्शंस में भी कोई चेंजेस नहीं आएंगे, तब आप उस चीज़ को कह सकते हो कि ये स्टैटिक है। डायनामिक का मतलब इसका जस्ट अपोजिट होता है स्टैटिक के। कोई भी चीज़ जो आपकी चेंज हो रही है रियल टाइम में, रियल टाइम के अंदर आपके किसी भी चीज़ के अंदर अगर चेंजेस आ रहे हैं तो वो जो चीज़ है वो डायनामिक कहलाएगी। तो आपको ये चीज़ क्लियर हुई। स्टैटिक का मतलब जो चीज़ चेंज नहीं हो रही है वो आपकी स्टैटिक है, आज भी जैसी है वैसे ही आपकी दो दिन बाद भी रहेगी, वो जो चीज़ कहलाएगी वो स्टैटिक कहलाएगी। अगर आप यहाँ पर कंफ्यूज हो गए हो तो टेंशन मत लो, अभी हम यहाँ पर एग्जाम्पल की हेल्प से समझेंगे तो आपको सारी चीज़ें एक बार में क्लियर हो जाएंगी। स्टैटिक और डायनामिक आप रोज़ यूज़ करते हो उन ऐप्स को, आप अपनी डेली लाइफ में रोज़ यूज़ करते हो, तो वो एग्जाम्पल की हेल्प से जब हम समझेंगे तो आपको एक बार में समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर अब समझते हैं स्टैटिक ऐप्स के बारे में कि स्टैटिक ऐप होती क्या है। तो स्टैटिक का मतलब जैसे मैंने आपको बोला, कोई भी चीज़ जो चेंज नहीं हो रही है, कांस्टेंट है हमेशा, उस चीज़ को आप स्टैटिक कहते हो। तो स्टैटिक ऐप कौन सी कहलाएंगी? स्टैटिक ऐप का जो बेस्ट एग्जांपल है वो है कैलकुलेटर। अगर आप अपने फ़ोन में कैलकुलेटर को ओपन करोगे तो कैलकुलेटर का जो इंटरफेस आज आपको दिख रहा है वही सेम इंटरफेस आपको दो दिन बाद भी जब ओपन करोगे तब भी दिखेगा, दस दिन बाद ओपन करोगे तब भी आपको दिखेगा, ठीक है। अगर आप कैलकुलेटर के अंदर किसी फंक्शन को रन करते हो, जैसे आपने मल्टीप्लिकेशन किया टू इंटू फाइव, तो आपके कैलकुलेटर ने आपको आउटपुट क्या दिया, टेन दिया। ये जो फंक्शन है यही फंक्शन दस दिन बाद भी आपको मिलेगा वही कैलकुलेटर के अंदर। जो मल्टीप्लाई किया हमने two into five equals to ten हमको आउटपुट मिला, वही आउटपुट दस दिन बाद भी मिलेगा हमको कैलकुलेटर के अंदर। ऐसा तो नहीं है दस दिन बाद हमको कुछ और वैल्यू दिखाएगा। तो ये जो एप्लीकेशन है ये आपकी एक स्टैटिक एप्लीकेशन कहलाती है और स्टैटिक एप्लीकेशन वही होती है जो चेंज नहीं हो रही है, ठीक है। अगर आपको बहुत सारे ऐप्स में से पता लगाना है कि स्टैटिक एप्लीकेशन कौन सी है तो सबसे पहले आप उस एप्लीकेशन को ये चेक करना कि वो एप्लीकेशन अगर इंटरनेट का एक्सेस ले रही है तो वो स्टैटिक एप्लीकेशन नहीं है, और अगर वो एप्लीकेशन इंटरनेट का एक्सेस नहीं ले रही है तब वो एप्लीकेशन स्टैटिक है। क्योंकि जब हम रियल टाइम में कुछ चेंजेस करते हैं तब हमको वहाँ पर इंटरनेट की ज़रूरत पड़ती है, और जो हमारी स्टैटिक एप्लीकेशंस होती हैं वो रियल टाइम में कोई भी चेंजेस नहीं करती। वो जैसी आज है वैसे ही दो दिन बाद भी रहेंगी, वैसे ही फंक्शन उसके दो दिन बाद भी काम करेंगे, तो उनमें कोई भी चेंजेस नहीं हो रहा। तो जब उनमें कोई भी चेंजेस नहीं हो रहा तो वो इंटरनेट का एक्सेस भी नहीं ले रही हैं। तो स्टैटिक ऐप क्या होता है वो आपको क्लियर हो गया, ठीक है। जो चीज़ आज जैसी दिख रही है, जो ऐप आज आपने खोली और उस ऐप का जैसा इंटरफेस आज दिख रहा है वैसा ही इंटरफेस दो दिन बाद भी आपको दिखेगा। और जो फंक्शन आज आपकी एप्लीकेशन काम कर रही है, जो फंक्शन आज परफॉर्म कर रही है, वही सेम फंक्शन दो दिन बाद भी आपकी एप्लीकेशन परफॉर्म करेगी। तो वो जो एप्लीकेशन है वो स्टैटिक एप्लीकेशन कहलाएगी। और स्टैटिक और स्टैटिक एप्लीकेशन को आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं वो मैंने आपको बता दिया कि अगर कोई एप्लीकेशन इंटरनेट का एक्सेस ले रही है तो वो स्टैटिक एप्लीकेशन नहीं है, वो कहीं ना कहीं रियल टाइम में चेंजेस कर रही होगी, तो वो स्टैटिक एप्लीकेशन नहीं कहलाएगी। और जो एप्लीकेशन इंटरनेट का एक्सेस नहीं ले रही है वो एप्लीकेशन आपकी स्टैटिक एप्लीकेशन कहलाएगी। तो स्टैटिक ऐप्स क्या कहलाते हैं ये आपको क्लियर हुआ, ठीक है। अब बात करते हैं डायनामिक ऐप के बारे में। जो डायनामिक ऐप होते हैं वो स्टैटिक से जस्ट अपोजिट होते हैं, ठीक है। तो डायनामिक ऐप्स वो होते हैं जो रियल टाइम में कुछ चेंजेस कर रहे हैं, ठीक है। ये जो चेंज हो रहा है ये कांस्टेंट नहीं होता, लेकिन चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है। डायनामिक ऐप को पता लगाना है कि कौन सी एप्लीकेशन डायनामिक है, तो सिंपली सबसे पहले उस एप्लीकेशन में ये चेक करना कि अगर वो एप्लीकेशन इंटरनेट का एक्सेस ले रही है, मतलब वो एप्लीकेशन डायनामिक है। अगर इंटरनेट का एक्सेस ले रही है वो एप्लीकेशन, तो वो रियल टाइम में कहीं ना कहीं पर कुछ ना कुछ चेंजेस कर रही होगी। तो डायनामिक का मतलब यही होता है कि अगर आपने किसी एप्लीकेशन को आज खोला, जैसा इंटरफेस आज दिख रहा है, दो दिन बाद जब आप उस एप्लीकेशन को खोलोगे तो आपको कुछ और इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा या फिर कुछ और चीज़ें चेंज होकर के आपको उस एप्लीकेशन के अंदर मिलेंगी। डायनामिक ऐप का जो परफेक्ट एग्जाम्पल है वो है हमारा व्हाट्सएप। अगर आप व्हाट्सएप आज यूज़ करते हो, आज आपने अभी व्हाट्सएप ओपन किया, ठीक है, आपके व्हाट्सएप में पहला मैसेज मेरा था, मैंने आपको पहला मैसेज किया व्हाट्सएप के अंदर, हो सकता है आपको तुरंत किसी और का भी मैसेज आ जाए, तो आपके एप्लीकेशन ने वहां पर क्या किया, रियल टाइम में चेंजेस करे, ठीक है। आपके पास मैसेज रिसीव हो गया, किसी और का भी रिसीव हो गया, तो यहाँ पर एप्लीकेशन ने रियल टाइम में चेंजेस करे, तो ये जो एप्लीकेशन कहलाती है ये डायनामिक एप्लीकेशन कहलाती है। और ये जो डायनामिक एप्लीकेशन होती है इनमें रियल टाइम में जो चेंजेस होते हैं ये कांस्टेंट नहीं होते। इनको कांस्टेंट क्यों नहीं कहा जाता? अगर आप व्हाट्सएप ओपन करोगे तो आपके पास हो सकता है मैंने आज मैसेज किया, उसके बाद दो दिन तक आपके पास कोई भी मैसेज ना करे, तीसरे दिन किसी ने आपको मैसेज कर दिया तो तीसरे दिन आपके एप्लीकेशन के अंदर रियल टाइम में कुछ चेंजेस आए, ठीक है। हो सकता है एक दिन में पचास लोगों ने आपको मैसेज कर दिया, तो एक ही दिन में आपके पास फिफ्टी टाइम रियल टाइम में चेंजेस आ गए। तो ये जो रियल टाइम में चेंजेस होते हैं ये कांस्टेंट नहीं होते। हो सकता है हर सेकंड में चेंज हो रहे हो किसी के एप्लीकेशन में, हो सकता है किसी के एप्लीकेशन में दो दिन में चेंजेस हो रहे हो, किसी के में दस दिन में चेंज हो रहे हो, किसी के एप्लीकेशन में मतलब व्हाट्सएप में किसी के एक साल में एक मैसेज आ रहा हो, तो उसका एक साल में एक बार रियल टाइम में चेंजेस हो रहे हैं। तो जो व्हाट्सएप है वो आपकी एक डायनामिक एप्लीकेशन कहलाती है। उस एप्लीकेशन के रियल टाइम में कुछ चेंजेस हो रहे हैं। जितनी बार आप व्हाट्सएप को ओपन करोगे आपको नए मैसेजेस मिल जाते हैं, आपको न्यू लोगों की स्टोरीज मिल जाती हैं कि लोगों ने अपनी स्टोरी में अपने स्टेटस में ये सारी चीज़ें लगाई हुई हैं, फ़ोटोज़ लगाई हुई हैं, वीडियो लगाई हुई है।
तो ये सारी चीज़ें आपके रियल टाइम में चेंजेस होते रहते हैं और तो ये एप्लीकेशंस डायनामिक एप्लीकेशंस कहलाती हैं। तो आपको पता चल गया कौन सी एप्लीकेशन को डायनामिक एप्लीकेशन कहा जाता है और कौन सी एप्लीकेशन को स्टैटिक एप्लीकेशन कहा जाता है। व्हाट्सएप और कैलकुलेटर को छोड़ करके आपके फ़ोन के अंदर कितनी एप्लीकेशंस डायनामिक हैं और कितनी एप्लीकेशन स्टैटिक हैं, ये नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और एप्लीकेशन को कैसे आइडेंटिफाई करना है वो भी मैंने आपको बता चुका है। तो कौन सी एप्लीकेशन डायनामिक है आपके फ़ोन के अंदर और कौन सी एप्लीकेशन आपकी स्टैटिक है, ये चीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल याद से बताना। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को अभी लाइक कर देना और चैनल को प्लीज अभी सब्सक्राइब कर देना। अब हम बात करते हैं फ्रंट एंड और बैक एंड के बारे में। तो फ्रंट एंड और बैक एंड जो होता है, आप किसी एप्लीकेशन को बनाओ, आप किसी वेबसाइट को बनाओ, आप किसी भी प्रोडक्ट को बनाओ, आपको फ्रंट एंड और बैक एंड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो फ्रंट एंड नाम से ही आपको समझ में आ रहा है, जो आपको चीज़ें ऊपर दिखती हैं, आपको जो चीज़ें सामने दिखती हैं उनको फ्रंट एंड कहा जाता है। फ्रंट एंड को हम यूआई भी कहते हैं, Android के अंदर यूज़र इंटरफेस भी कहा जाता है कि आपने सुना होगा यूआई डेवलपर होता है, यूज़र इंटरफेस को बहुत अट्रैक्टिव बनाना है। तो ये सारी जो चीज़ें होती हैं यही फ्रंट एंड में आती हैं। आप किसी ऐप के यूआई को बनाते हो, मतलब आप किसी एप्लीकेशन के फ्रंट एंड को डिज़ाइन कर रहे हो। फ्रंट एंड का बेस्ट एग्जांपल हमारा व्हाट्सएप हो सकता है। व्हाट्सएप अगर आप देखोगे तो व्हाट्सएप में आपको सभी यूजर्स देखने के लिए मिलते हैं, कितनों ने मैसेज किया आपको, कहाँ पर चैट्स का ऑप्शन है, कहाँ पर स्टेटस का ऑप्शन है, कहाँ पर हमारे कॉल्स का ऑप्शन है, ये सारे सेक्शन अलग-अलग बने हुए हैं। तो ये पूरी व्हाट्सएप का जो दिखता है हमको वो सभी चीज़ें फ्रंट एंड में आती हैं और यही चीज़ हमारे यूज़र इंटरफेस कहा जाता है। अगर आपने सुना होगा यूज़र इंटरफेस को और स्मूथ बनाना है और भी अच्छा बनाना है, तो इसका मतलब क्या होता है कि यूज़र का एक्सपीरियंस कितना अच्छा है आपकी एप्लीकेशन को लेकर के। जैसे व्हाट्सएप में यूज़र इंटरफेस को लेकर के हमारा जो एक्सपीरियंस है वह बहुत अच्छा है, हमको सभी मैसेज हमारे सामने मिल जाते हैं, हमको स्टेटस के लिए एक अलग सेक्शन मिल जाता है, कॉल्स के लिए एक अलग सेक्शन मिल जाता है और हम इजीली हमारे व्हाट्सएप को यूज़ कर पाते हैं। सिंपली स्टेटस सामने दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक करो सभी के स्टेटस आ जाएंगे, फिर कॉल पर क्लिक करो तो सभी के कॉल्स आ जाएंगे। साइड में हमारे पास थ्री डॉट्स का ऑप्शन मिल जाता है जहाँ से हम और सेटिंग्स को एक्सेस कर सकते हैं व्हाट्सएप के अंदर। तो ये जो पूरी चीज़ें हैं ये सभी चीज़ें फ्रंट एंड में आती हैं और इन्हीं सब चीज़ों को यूज़र इंटरफेस भी कहा जाता है। यूआई डेवलपर यही करता है, फ्रंट एंड की जितनी चीज़ें होती हैं वो यूआई डेवलपर ही करता है, फ्रंट एंड को ही यूआई कहा जाता है। तो फ्रंट एंड आपको क्लियर हो गया कि फ्रंट एंड क्या होता है। बैक एंड का मतलब क्या होता है? बैक एंड का मतलब भी हमको नाम से समझ में आ रहा है, जो चीज़ें हमारे ऐप में हो रही हैं और हमको दिख नहीं रही हैं, वो हमारे मेन एप्लीकेशन के पीछे हो रही हैं, जो चीज़ हमको दिख नहीं रही वो सभी चीज़ें बैकएंड में आती हैं। यहाँ पर भी हमारे लिए व्हाट्सएप जो है वो एक बेस्ट एग्जाम्पल है। अगर आप व्हाट्सएप को ओपन करोगे, आपने मेरी चैट्स को ओपन किया, अब वहाँ पर आप मैसेज टाइप करोगे, आपने मेरी चैट्स के अंदर मैसेज को टाइप किया और आपको सेंड बटन मिलती है, आपने सिंपली उस सेंड बटन पर क्लिक कर दिया। जैसे ही आपने सेंड पर क्लिक किया, आपको नहीं पता चला कि आपका जो मैसेज है वो कैसे इतने जल्दी मेरे पास डिलीवर हो गया, मेरे पास तुरंत वो मैसेज रिसीव हो गया, वहाँ से आपने सेंड किया, मेरे पास यहाँ पर रिसीव हो गया। तो ये जो सारी चीज़ें हुई एप्लीकेशन के अंदर, पहले हो सकता है डेटाबेस को एक्सेस किया गया हो, फिर उसके बाद एपीआई लगाई गई हो, तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं ये सभी चीज़ हमारे बैकएंड में आती हैं। अगर जैसे हमारे डेटाबेस में कुछ इमेजेस सेव हैं, अगर हमको उनको डाउनलोड करना है तो हम सिंपल एक बटन प्रेस करेंगे, डाउनलोड बटन, और वो जो हमारी इमेजेस हैं वो डेटाबेस में से सर्वर कॉल होकर के सभी इमेजेस हमारे लोकल स्टोरेज में आकर के सेव हो जाएंगी। तो ये जो प्रोसेस होती है बटन को क्लिक करने के बाद कैसे हमारे डेटाबेस को एक्सेस लिया गया, कैसे हमारे डेटाबेस में सर्वर में एक्सेस हुआ और वो इमेज कैसे निकल के पर्टिकुलर हमारे सिस्टम मेमोरी में आकर के स्टोर हो गई, तो ये जो सभी चीज़ें होती हैं ये सभी चीज़ हमारे बैकएंड के अंदर आती हैं। तो फ्रंट एंड क्या होता है और बैकएंड क्या होता है, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई कि फ्रंट एंड में हम क्या करते हैं और बैकएंड में हम क्या करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई। तो अब बात करते हैं फ्रंट एंड में हम कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस को यूज़ करते हैं और बैकएंड में हम किन चीज़ों को यूज़ करते हैं। तो फ्रंट एंड को बनाने के लिए सबसे पहले हम Android Studio के अंदर यूज़ करते हैं एक्सएमएल को। एक्सएमएल जो होता है, जिसका एक्सएमएल फाइल्स अगर आपने Android के प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, मैंने जो अपनी चैट एप्लीकेशन आपको दिखाई थी और टिक टैक टो एप्लीकेशन जो प्रोजेक्ट है हमारा, अगर आपने उनको देखा है तो आपको पता होगा कि हम जो हमारे इंटरफेस को डिज़ाइन करते हैं वो एक्सएमएल फाइल के अंदर करते हैं Android Studio में। तो हम क्या करते हैं, हमारे जो यूआई डिज़ाइन करते हैं वो एक्सएमएल के अंदर करते हैं, और जो हमारी बटन्स हैं, जैसे हमारे पास एक डाउनलोड बटन है, उस डाउनलोड बटन पर क्लिक करके क्या होने वाला है वो एक लॉजिक है, ठीक है। क्या लॉजिक है कि जैसे ही मैंने यहाँ पर बटन को क्लिक किया अपने ऐप के अंदर और मेरी जो इमेज है वो रोटेट हो जाएगी। तो ये जो लॉजिक है कि मैं बटन पर क्लिक करूँगा और मेरी इमेज रोटेट हो जाएगी, ये लॉजिक हम लिखते हैं कॉटलिन की हेल्प से और java की हेल्प से। अगर आपने टिक टैक टो गेम को जो हमारा प्रोजेक्ट है उसको क्रिएट किया है और नहीं भी किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वहाँ पर जैसे ही हम टिक टैक टो इंटरफेस को एक्सएमएल फाइल पर क्रिएट करते हैं और जैसे ही हम गेम को खेलना शुरू करते हैं तो गेम को कैसे हम खेलेंगे, गेम में एक्स कैसे विन होगा, सर्कल कैसे विन होगा, ये जो लॉजिक है वो हम java में या फिर कॉटलिन में लिखते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं ये हमारे एक फ्रंट एंड में ही आती हैं, ये बैक एंड पर नहीं आती। लॉजिक वाली जो चीज़ें होती हैं ये फ्रंट एंड पर ही आती हैं, बैक एंड में इन सब चीज़ों को कंसिडर नहीं किया जाता, फ्रंट एंड के अंदर ही आपको ये सारी चीज़ें मिलती हैं। अब बैक एंड के अंदर क्या आता है, बैक एंड के अंदर आता है हमारे डेटाबेस। Android में हम सीक्वल लाइट डेटाबेस को यूज़ करते हैं और साथ में हम हमारे फायरबेस डेटाबेस को भी यूज़ कर सकते हैं, और भी होते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो। इसके साथ में बैक एंड में हमारी एपीआई भी होती है। एपीआई बहुत सारी अलग-अलग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में होती है, उसकी ज़रूरत नहीं है आपको। आपकी जो एपीआई है वो किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हो, उससे आपको मतलब नहीं है। आपको सिर्फ मतलब इससे है कि आपकी जो एपीआई है वो आपके एप्लीकेशन के अंदर कैसे वर्क कर रही है, आपको जो आउटपुट चाहिए है आपकी एपीआई से वो आपको मिल रहा है या फिर नहीं, बस आपको उससे मतलब होना चाहिए। अब भले आपकी एपीआई किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हो, उससे आपको कोई भी मतलब नहीं है। बहुत सारे लोगों को पता होगा, जिनको नहीं पता उनको बता देता हूँ कि जो फ्रंट एंड होता है और जो बैक एंड होता है, ये दोनों अलग अलग डेवलपर होते हैं। अगर आप किसी कंपनी के अंदर जाओगे तो वहाँ पर आपको अलग अलग पोस्ट देखने के लिए मिलती है। तो वहाँ पर एक पोस्ट होती है फ्रंट एंड डेवलपर की और एक पोस्ट होती है बैक एंड डेवलपर की। तो फ्रंट एंड डेवलपर क्या करता है, वो यूआई को डिज़ाइन करता है, वो लॉजिक्स को डिज़ाइन करता है, और बैक एंड डेवलपर क्या करता है, वो डेटाबेस और सर्वर, एपीआई इन सभी चीज़ों को मैनेज करता है। अब हमारे पास बहुत सारे फ्रेमवर्क होते हैं, लारावेल फ्रेमवर्क ये भी हमारे पास होता है, साथ में पीएचपी भी होती है, और भी हमारे पास फ्रेमवर्क होते हैं जिनको हम हमारी एप्लीकेशन के अंदर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको पीएचपी लैंग्वेज आती है तो आप अपनी एपीआई को क्रिएट कर सकते हो और इस एपीआई को आप अपनी एप्लीकेशन के अंदर यूज़ करके आप आपका जो भी आउटपुट है वो आपके जो भी रिक्वायरमेंट है उसको आप एपीआई की हेल्प से पूरा कर सकते हो। आपको जो भी आउटपुट चाहिए है वो आप एपीआई की हेल्प से आउटपुट ले सकते हो। और अब सभी लोगों को लग रहा होगा कि पीएचपी भी सीखना इंपॉर्टेंट, तो पीएचपी का जो काम होता है वो आपको इंपॉर्टेंट नहीं है। Android developer को एपीआई बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप किसी कंपनी में जाते हो तो वहाँ पर एज आप Android developer जाते हो तो आप अपनी एपीआई को क्रिएट नहीं करते। एपीआई के लिए एक अलग टीम होती है, जो सर्वर टीम होती है वो आपकी एपीआई को क्रिएट करती है। बस आपको उस एपीआई को लेना है और उस एपीआई को कैसे आपको अपनी ऐप के अंदर इम्प्लीमेंट करना है, कैसे उस एपीआई को यूज़ करके आपको आउटपुट निकालना है अपने ऐप के अंदर से, वो आपको आना चाहिए। तो फ्रंट एंड क्या होता है, बैक एंड क्या होता है, फ्रंट एंड में हम किन चीज़ों को यूज़ करते हैं, बैक एंड के अंदर हम किन चीज़ों को यूज़ करते हैं, ये सभी चीज़ें आपको क्लियर हो गई। अगर अब आपसे कोई पूछेगा हिंदी को लैंग्वेज क्यों कहा जाता है या फिर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्यों कहा जाता है, तो लैंग्वेज जो वर्ड है उसको आप ईजिली एक्सप्लेन कर पाओगे। और यहाँ तक वीडियो पर आ चुके हो तो वीडियो आपको पसंद आ गई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कर लेना। अब जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम बात करेंगे और भी हमारे डिफरेंट टॉपिक्स के बारे में। सभी टॉपिक्स इंट्रोडक्शन वीडियो में तो मैंने आपको दिखाई दिए थे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए stay tuned, stay safe, bye bye.